हेलो दोस्तों, GS VAANI में आप सभी का स्वागत है। मैं यश चंद्रा आज आपके साथ है हिंदी भाषा की इस यात्रा में हम आ चुके हैं हिंदी व्याकरण के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण हिस्से की तरफ जिसको जानना आप सबके लिए अति महत्वपूर्ण है। किसी भी भाषा की जब आप बात करते हैं तो वहां पर संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, इन सब का जानना अति आवश्यक होता है, क्योंकि आपको अगर किसी भी भाषा में यह निर्धारित करना है कौन सी वस्तु कौन सी कौन से शब्द संज्ञा में प्रयुक्त होंगे, कौन से सर्वनाम में, कौन सा स्त्रीलिंग, कौन सा पुल्लिंग, इसके साथ कौन सी संज्ञा क्रिया आदि प्रयोग होगी, जब तक इन सारी चीजों को आप नहीं समझ लेते अच्छे से तब तक उस भाषा के विशेषज्ञ तो आप नहीं बन सकते। आज के दौर में सामान्य तौर पे भाषा का जानना उतना कारगर नहीं है, खासकर जब आप एक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए उस भाषा का विशेष ज्ञान होना आवश्यक है। साधारण परीक्षाओं में क्या दिया जाता है, तमाम में आप देखे होंगे सामान्य हिंदी, और जब उस सामान्य हिंदी के प्रश्न को देखेंगे तो वो विशेष लगने लगती है। क्यों? क्योंकि उसमें उसे नाम तो सामान्य हिंदी दिया गया होता है, लेकिन उसमें बड़ी ही गहराई में जाकर प्रश्न पूछे जाते हैं। कुछ बुनियादी चीजें हैं, आप हमारे साथ जुड़े हैं अगर, तो उन चीजों को हल करने में आपको कठिनाई नहीं महसूस होने वाली। उसी कक्षा के क्रम में यह पांचवी वीडियो है, तो चलिए प्रारंभ करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पिछली वीडियो को जाकर जरूर देख लीजिए। मैं सब्सक्राइब करने को लिए नहीं बोलूंगा, इसलिए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप सब्सक्राइब करिए, और अगर आपको नहीं लग रही है तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं, आप पूरी वीडियो देखिए, जानकारी लेते रहिए, कहीं से भी लेते रहिए, अपना आ, कहा जाए तो ज्ञानवर्धन करते रहिए, कहीं से भी करते रहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंदी व्याकरण के महत्वपूर्ण घटकों के अंतर्गत हिंदी भाषा के प्रयोग के समय व्याकरण संबंधी कुछ विशेष जानकारियां, जिनके सही रूप एवं ज्ञान के बिना हिंदी भाषा के व्याकरण के संदर्भ में सही प्रयोग करने में समस्या, उन समस्याओं के समाधान के लिए जो मैं अभी बोल दिया। व्याकरण के महत्वपूर्ण कारक के अध्याय में संज्ञा एवं उसके भेद, लिंग, वचन, कारक, सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेषण, विशेषण आदि के संबंध में आवश्यक और महत्वपूर्ण जानकारियों को प्रस्तुत किया गया है इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम संज्ञा के बारे में देख लेते हैं, परिभाषा देखेंगे। परिभाषा कह रही है कि जिस शब्द से किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु, जीव या भाव आदि के नाम का बोध हो, उस विकारी शब्द को संज्ञा कहा जाता है। यह संज्ञा की एक आम परिभाषा।
इस संदर्भ में एक विद्वान हैं डॉक्टर भोलानाथ तिवारी जी, इनका अक्सर आप उल्लेख पाएंगे भाषा व्याकरण में। किसी प्राणी, चीज, गुण, काम या भाव आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। उदाहरण इन्होंने दे रखा है, सुमन किसी का नाम है, राम, सुंदरता किसी की विशेषता बताई जा रही है, गंगा किसी एंटिटी का नाम है, कनाडा किसी स्थान का नाम है। संज्ञा के भेद भी देख लेते हैं। आखिर संज्ञा के बारे में हमने देख लिया, तो क्या संज्ञा और भी कई प्रकार की होती है? तो यहां बताया जा रहा है हिंदी व्याकरण में कि जी हां, संज्ञा के कुल पांच भेद होते हैं, पांच रूप होते हैं, पांच स्वरूप होते हैं, पांच उपविभाग होते हैं। कौन कौन से? एक तो होती है व्यक्तिवाचक संज्ञा, और दूसरी है जातिवाचक संज्ञा, तीसरी भाववाचक संज्ञा, चौथी समूहवाचक संज्ञा और पांचवी द्रव्यवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। तो चलिए व्यक्तिवाचक संज्ञा को पहले देखते हैं, उसके बाद एक एक करके चारों संज्ञाओं को देख लेंगे। किसी एक व्यक्ति या वस्तु या स्थान का बोध कराने वाले शब्द को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे राम, गंगा, भारत और दिल्ली इत्यादि। यहां पर पेज की सेटिंग थोड़ा सा कर लेते हैं, जस्ट सेकेंड वेट प्लीज। चलिए, व्यक्तियों के नाम जैसे राम, मुकेश, मोहन, सीता, राधे श्याम, पन्नालाल आदि, ये क्या है? ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। दिशाओं के नाम अगर आते हैं जैसे पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ईशान, नैऋत्य इत्यादि। देशों के नाम भारत, अमेरिका, ठीक है, अमेरिका, कनाडा इत्यादि। शहरों के नाम, समुद्रों के नाम, नदियों के नाम, पर्वतों के नाम, ये क्या है? ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आएंगे। अब बात करते हैं दूसरे जातिवाचक संज्ञा के बारे में। जिन शब्दों से एक ही प्रकार की वस्तुओं, व्यक्तियों की पूरी जाति का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहेंगे। जैसे मनुष्य। जब आप मनुष्य की बात करते हैं तो काला, गोरा, लंबा, मोटा, नाटा, पतला, दुबला, छितला, हर तरह के मनुष्य की यहां बात हो रही है। जब घर की बात करते हैं तो कच्चा घर, पक्का घर, रिहायशी घर, इग्लू, ठीक है, गर्तावास, हर तरह के घरों के बारे में वह हो गया। जब नदी की बात करें तो गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, घाघरा, नर्मदा, जो है कावेरी, महानदी वगैरह वगैरह सारी नदियां। जब देश की बात करें तो कोई भी देश हो। जातिवाचक संज्ञा के कुछ उदाहरण जैसे मनुष्य, पशु पक्षी, वस्तुओं के नाम, पदों और व्यवसायों के नाम। जब मनुष्य की बात करें तो पुरुष, स्त्री, लड़का, लड़की, भाई, चाचा, ठीक है, इसमें रूप, रंग, द्वेष, इनसे किसी तरह से अलगाव नहीं होगा। पशु पक्षी की अगर बात करें, गाय, बकरी, शेर, मोर, तोता इत्यादि, ये जातिवाचक संज्ञा है। जब हम पशु की बात कर लेंगे तो ये सारे इसमें शामिल हो जाएंगे। वस्तुओं की बात करें तो मेज, कुर्सी, किताब वगैरह सारी वस्तुएं, गाड़ी, घोड़ा इत्यादि।
पदों और व्यवसायों के नाम की बात करें तो शिक्षक, लेखक, पत्रकार आदि। अब देखते हैं अगला, भाववाचक संज्ञा। किसी वस्तु, व्यक्ति के गुण, धर्म, दशा या व्यापार का बोध कराने वाले शब्द को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा की भांति भाववाचक संज्ञा से भी किसी एक ही भाव का बोध होता है। भाववाचक संज्ञा की गणना संभव नहीं है। जैसे क्रोध, तो जब आप क्रोधित होते हैं या आपको क्रोध आता है तो क्या आप उसे गणना उसकी कर सकते हैं कि आज चार क्रोध आया, कल दस आया, आज एक किलो आया था, कल पंद्रह किलो आया था, आज सौ ग्राम आया है, कल जो है हो सकता है ढाई सौ ग्राम ही आए, या मैं कंट्रोल कर लिया अब ज़्यादा से ज़्यादा बीस ग्राम पच्चीस ग्राम आएगा, संभव नहीं है ना। वही चीज़ लोभ की बात करें तो लोभी व्यक्ति क्या होता है, लोभी तो लोभी ही होगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि वह जो है थोड़ा सा लोभी है, आधा किलो लोभी है, एक किलो लोभी है या एक इकाई लोभी है, ऐसा नहीं है। मोह, आनंद, बचपन, महात्म्य, प्रेम, अपेक्षा, ठीक है। तो ये क्या है, इनकी गणना संभव नहीं है। हालांकि आजकल लोग इस्तेमाल करते हैं ऐसे शब्दों, कहते हैं कि थोड़ा अच्छा बहुत अच्छा नहीं होना चाहिए, थोड़ा अच्छा थोड़ा बुरा, या लोग कह देते हैं ना कि नहीं नहीं बहुत अच्छा होना भी अच्छा नहीं होता। मतलब अपनी बातों को साबित करने के लिए, अपने आप को अपना बड़प्पन दिखाने के लिए कैसा भी अनर्गल वाक्य संरचना बना सकते हैं लोग। लेकिन जब आप भाषा के विद्यार्थी हैं तो यह आपकी जिम्मेदारी बनती है, एक नैतिक दायित्व बनता है कि भाषा के साथ ना आप छेड़छाड़ करें, ना किसी दूसरे को इसकी अनुमति दीजिए। कभी भी भाषा का प्रयोग कर रहे हैं तो याद रखिए, भाषा न केवल भावों की अभिव्यक्ति का माध्यम बनती है, बल्कि भाषा आपके अंतर्मन में ऊर्जा का स्रोत होती है। याद रखिए, जब आप अपने आप को बहुत ही सुंदरतम ढंग से कभी अभिव्यक्त कर पाएंगे ना, तो वह जो आनंद की अनुभूति होती है वह शायद आपको पास अगर हजार हजार दो हजार लाख दस लाख रुपए भी आ जाए तो वो आनंद नहीं मिल सकता। हालांकि मैं नहीं जानता आप में से कितने लोगों की अनुभूति हुई है, लेकिन एक कवि से पूछिए, एक लेखक से पूछिए, जब वह अपनी भावनाओं को पूरी तरह से पूरी क्षमता के साथ अभिव्यक्ति कर लेता है ना, तो परम आनंद की प्राप्ति होती है उसे। उसी तरह से कभी भी भाषा का गलत प्रयोग नहीं करना चाहिए और कोई भी भाषा हो उस पर आप अगर जान रहे हैं तो प्रयास करिए कि उसके सही स्वरूप का ज्ञान हो आपको और सही स्वरूप में उसका प्रयोग करें। तो यह रहा भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञाओं के भी पांच प्रकार के शब्दों से बनती है भाववाचक संज्ञा। संज्ञा से जैसे बूढ़ा से बुढ़ापा, मनुष्य का मनुष्यता, लड़का से लड़कपन, मित्र से मित्रता, पंडित से पंडिताई, सुखद से सुखदाई। सर्वनाम से अपना से अपनापन बना, मम से ममता बना, निज से निजत्व बना। विशेषण से जो बनते हैं धीर तो धैर्य बना, गर्मी से गर्म से गर्मी, कठोर से कठोरता, चतुर से चतुराई। अगर इस तरह के और भी शब्द हैं तो आप कमेंट करके बताइए जो आप बना सकते हो, कमेंट करके बताइए। क्रिया से सजाना सजावट, चढ़ना चढ़ाई, मारना मार, काटना काट, दौड़ना दौड़, लड़ना लड़ाई, पढ़ना पढ़ाई, कमाना कमाई इत्यादि। अव्यय से वाहवाही, ठीक, वाह वाह से वाहवाही, समीप से समीप्य, निकट से नैकट्य, शाबाशी से शाबाशी। समूहवाचक संज्ञा की बात करें, वस्तु अथवा व्यक्ति के समूह का बोध कराने वाले शब्दों को समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे वस्तुओं का समूह, व्यक्तियों का समूह, पुंज, गुच्छा, ढेर, घौद, श्रृंखला। व्यक्तियों का समूह की बात करें, संघ, परिवार, सेना, झुंड आदि। द्रव्यवाचक की बात करें, धातुओं, पदार्थों से संबंधित माप व माप तौल वाली वस्तुओं का बोध कराने वाले शब्दों को द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे यहां देखते हैं, खाने पीने की वस्तुओं के नाम दूध, पानी, घी, दाल आदि। धातुओं और खनिजों के नाम सोना, चांदी, लोहा, तांबा, प्लेटिनम आदि। संज्ञा के विकार अथवा रूपांतरण की अगर बात करें, संज्ञा विकारी शब्द है। यह शब्द रूपों को रूपांतरित अथवा परिवर्तित करने में विकार का योगदान देता है। विकारों के प्रमुख तीन प्रकार होते हैं जो निम्नलिखित हैं। विकारों के प्रकार लिंग, वचन और कारक। तीन प्रकार के विकार होते हैं। ये विकार क्या होते हैं? उसमें परिवर्तन कर देते हैं। लिंग के आधार पर देखते हैं, परिभाषा पहले देख लें। किसी व्यक्ति या वस्तु की पुरुष या स्त्री जाति होने का बोध कराने वाली संज्ञा के रूप को लिंग कहते हैं। लिंग के भेद की अगर बात करें तो संस्कृत व अंग्रेजी में लिंग के तीन भेद माने जाते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। मराठी, गुजराती आधुनिक आर्य भाषाओं में भी यह व्यवस्था चली आ रही है, लेकिन हिंदी भाषा में लिंग के दो ही भेद मिलते हैं और वे क्या होंगे? पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुल्लिंग की अगर बात करें, जिन संज्ञा शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। जैसे मोहन खेलता है, ठीक है, तो इससे क्या साबित होता है कि मोहन पुरुष है। इस वाक्य में मोहन एक लड़का है जो पुरुष जाति का बोध कराता है, अतः मोहन पुल्लिंग है। स्त्रीलिंग की बात करें तो जिन संज्ञा शब्दों से स्त्री जाति का बोध हो उसे स्त्रीलिंग कहेंगे। जैसे रानी पढ़ती है, तो इससे क्या पता चल रहा है कि रानी स्त्री जाति की है। अब प्रमुख शब्दों का लिंग निर्धारण थोड़ा देख लेते हैं। जैसे इस वाक्य में रानी एक लड़की है, स्त्री जाति का बोध कराती है, अतः रानी स्त्रीलिंग हो गई।
हिंदी भाषा में लिंगों की अभिव्यक्ति वाक्यों में होती है। वाक्य में प्रयुक्त होने के बाद ही संज्ञा शब्दों के लिंग भेद स्पष्ट होते हैं। वाक्यों में लिंग सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, विभक्तियों में विकार उत्पन्न कर देता है और क्रमिक विवरण निम्नवत उसका है, जैसे देखते हैं। विशेषण में छोटा सा लड़का आया है, विशेषण कौन सा है? छोटा सा। छोटा सा लड़का पुल्लिंग के अनुसार है। अगर लड़की होती स्त्रीलिंग होती क्या होता? छोटी सी। वह बड़ा घर है, घर के पुल्लिंग के अनुसार बड़ा, और अगर स्त्रीलिंग होती तो बड़ी होता। वह तीखी मिर्च है, तीखी मिर्च स्त्रीलिंग के लिए प्रयुक्त होता है। कभी कभी होता है ना किसी आ, मैं वैसे कमेंट नहीं कर रहा हूँ रेशनल किसी के ऊपर, तो इसमें क्या होता है कि कह देते हैं ना कि जो है वह बड़ी तीखी मिर्च है, मिर्ची है या मिर्ची सी है, ठीक है, तो स्त्रीलिंग का बोध हो रहा है। सर्वनाम, सर्वनाम में कैसे? तुम्हारा घर अच्छा है, तुम्हारा, तुम्हारा घर से पुल्लिंग के अनुसार यहाँ शब्द बोला जा रहा है। उसकी पुस्तक खो गई, उसकी, उसकी पुरुष स्त्रीलिंग के अनुसार पुस्तक प्रयोग किया गया है। मेरा पजामा अच्छा है, मेरा पुल्लिंग यहाँ शब्द का बोध हो रहा है मेरा। देखिए स्त्रीलिंग पुल्लिंग का सबसे बड़ा जो समझने की बात है कि आप अभ्यास के द्वारा इसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं, तो इसका अभ्यास बहुत जरूरी होगा, क्योंकि क्या होता है ना कि अभ्यास से कभी-कभी वो चीजें भी समझ में आ जाती हैं जो व्याकरण से कम समझ में आती हैं। क्रिया में देखते हैं, बचपन बीत गया, बीत गया बचपन के पुल्लिंग के अनुसार है, ठीक है, बीत गया। रोटी बनी है, बनी रोटी के स्त्रीलिंग के अनुसार है। मदद मिली, तो मिली क्या है, स्त्रीलिंग दिखा रहा है। अब विभक्ति के अनुसार देख लेते हैं। आपकी गाय दुधारू है, की गाय के स्त्रीलिंग का बोधक है। आपका घर अच्छा है, का घर के पुल्लिंग के अनुसार है, यानी उससे पता चल रहा है कि वहां वह पुल्लिंग की उपस्थिति है। अब वचन देख लेते हैं। संख्या का बोध कराने वाली संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि के रूप को वचन कहते हैं। हिंदी में वचन के दो भेद हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन देखते हैं, एक पदार्थ या व्यक्ति का बोध कराने वाले विकारी शब्द को एक वचन कहते हैं, जैसे नदी, लड़का, बच्चा आदि। ऐसे विकारी शब्द केवल एक संख्या का बोध कराते हैं, अतः ये एक वचन है। बहुवचन की अगर बात करें, एक से अधिक या एकाधिक पदार्थों एवं व्यक्तियों का बोध कराने वाली विकारी शब्द रूप को बहुवचन कहते हैं। नदियां, लड़के, बच्चे, गायें आदि। ये सभी विकारी शब्द रूप एक से अधिक संख्या का बोध कराते हैं, अतः ये बहुवचन है।
अब कारक की बात कर लेते हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया से संबंध सूचित हो उसे कारक कहते हैं। कारकों के बोध के लिए संज्ञा या सर्वनाम के साथ जो चिन्ह लगाए जाते हैं उन्हें विभक्तियां कहते हैं। जैसे राम ने मोहन को मारा, इस वाक्य में ने और को जो है यह कारक सूचक चिन्ह है एवं विभक्तियां लगी हैं। कर्ता ने कर्म को। हिंदी में कारण के आठ भेद बताए गए हैं, माफ करिए कारक के। ये विभक्तियां केवल सात होती हैं जो इस प्रकार से हैं। कर्ता कारक प्रथमा विभक्ति और प्रयोग क्या होगा, ने शब्द का। कर्म कारक द्वितीय विभक्ति, को शब्द का प्रयोग होगा। करण कारक तृतीय विभक्ति, से या द्वारा से इस्तेमाल होगा। संप्रदान चतुर्थी विभक्ति, को के लिए प्रयोग होगा। अपादान कारक पंचमी विभक्ति के लिए से प्रयोग होगा। देखिए तृतीय में भी से है और पंचमी में भी से है, तो ध्यान रखिएगा एक में क्या होता है अलग होने के लिए और एक साथ के लिए प्रयुक्त होता है। संबंध षष्ठी विभक्ति का, की, के, रा, री, रे। अधिकरण संबंधी अधिकरण और सप्तमी विभक्ति में, पर। संबोधन में हे, अजी, अरे, ओह, आह इत्यादि। संबोधन को विभक्ति के अंतर्गत नहीं गिना जाता है। ठीक है। किशोरी दास वाजपेयी ने हिंदी के छह कारकों को ही स्वीकारा है। वे संबंध और संबोधन को कारक नहीं मानते हैं। तो प्रश्न यह भी हो सकता है कि निम्न में से किस विद्वान ने केवल छह विभक्तियों को माना है, क्योंकि संबंध का सीधा जुड़ाव क्रिया से नहीं होता। संबोधन तो कर्ता कारक में ही निहित है। अब देखते हैं कर्ता कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य में काम करने वाला बोध हो, वाले का बोध हो, उसे कर्ता कहते हैं। जैसे आप कहेंगे कि राम फुटबॉल खेल रहा है, तो यहां फुटबॉल कौन खेल रहा है? राम खेल रहा है। इसका विभक्ति चिन्ह ने है, किंतु भूतकाल की अकर्मक क्रिया वर्तमान और भविष्य कालों में परसर्ग ने नहीं प्रयोग किया जाता। उदाहरण के लिए, उसने टेढ़ी चाल चली, श्याम ने कविता सुनाई, मोहन खाता है, श्याम पढ़ता है, पीयूष राम को हंसा रहा है। इस वाक्यों में उसके मोहन, श्याम, पीयूष के द्वारा कार्य करने का बोध होता है, अतः ये कर्ता कारक। अब देखते हैं कर्म कारक के बारे में। वाक्य में क्रिया का फल संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप पर पड़ता है, ध्यान रखिए, क्रिया का फल संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक का विभक्ति चिन्ह को है, मगर वाक्य में कभी कभी इसका लोप भी पाया जाता है। जैसे ग्वाला गाय दूहता है, ठीक, तो क्या दूहता है? गाय को दूहता है। मां बच्चे को सुलाती है, ठीक है, किसे सुलाती है? बच्चे को को। शिक्षक ने छात्रों को डांटा, किसको डांटा? छात्रों को। राजा ने ब्राह्मण को बुलाया, किसे बुलाया? ब्राह्मण को। लड़का पत्थर फेंकता है, किसे फेंकता है? पत्थर को फेंकता है, ठीक है। अब देखते हैं करण कारक। वाक्य में जिस साधन के माध्यम से शब्द का क्रिया से संबंध बोध हो उसे करण कारक कहेंगे। यहां जुड़ना शब्द से पंचमी में, में अलग होने के शब्द में होगा, संदर्भ में होगा। हम नाक से सांस लेते हैं, नाक के साथ। रमा गेंद से खेलती है, गेंद के साथ खेलती है। शिक्षा से ज्ञान बढ़ता है, शिक्षा से साथ उसके होने से ज्ञानवर्धन होता है। मैं तुमसे टेलीफोन पर बात करता हूं, बात के ध्यान रखिए, से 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 से। लड़का दर्द के मारे छटपटा रहा है, दर्द से छटपटा रहा है, के भी प्रयोग हो सकता है यहां। नाक से, गेंद से, शिक्षा, दर्द के मारे कारण कारक है। अब देखते हैं संप्रदान कारक कहां प्रयुक्त होगा। जिसके लिए कुछ क्रिया की जाती है, जिसके लिए वाक्य में इसका बोध कराने वाले साधन को संप्रदान कारक कहेंगे। उदाहरण, मोहन रमेश के लिए फल लाया, किसके लिए फल लाया? रमेश के लिए। मां बच्चों के लिए खाना बना रही, किसके लिए? बच्चों के लिए। लड़के खेलने के लिए मैदान जाते हैं, छात्र पढ़ने के लिए विद्यालय जाते हैं। ईश्वर के ईश्वर ने सुनने को दो कान दिए हैं, सुनने के लिए। रमेश के लिए, बच्चों के लिए, खेलने के लिए, पढ़ने के लिए, सुनने के लिए संप्रदान कारक है। अब बात करते हैं अपादान कारक की। तो जब अपादान कारक की बात करते हैं यहां पे संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से किसी वस्तु के पृथक होने का भाव प्रकट होता है उसे अपादान कारक कहते हैं। अपादान का विभक्ति चिन्ह भी से है, लेकिन यह करण कारक से भिन्न है। इस कारक के विभक्ति चिन्ह से विलग या अलगाव होने का भाव प्रकट होता है। जैसे लड़का पेड़ से गिरा, जब वो पेड़ से गिर रहा है तो क्या हुआ? वह पेड़ से विलग हो गया, पेड़ से अलग हुआ। अब मैं लड़का तो नहीं बना सकता, वैसे मान लीजिए लड़का है और ये भद्द से गिर गया जमीन पे, ठीक है, तो ये पेड़ से क्या हुआ? अलग हो गया, ठीक है।
रमेश जयपुर से दिल्ली जा रहा है, तो क्या हुआ? जयपुर से रमेश की दूरी बढ़ रही है, ठीक है, जयपुर से रमेश की दूरी बढ़ रही है, बिलग हो रहा है। गंगा नदी हिमालय पर्वत से निकलती है, वृक्ष से पत्ता गिरता है, मोहन ने घड़े से पानी निकाला। अलगाव हो रहा है ना, जहां भी अलगाव होगा वहां अपादान का प्रयोग होगा। इन वाक्यों में से का प्रयोग पृथक करने का भाव प्रकट कर रहा है, अतः यह अपादान कारक है। विलगाव के अलावा अपादान कारक का प्रयोग निकलने, सीखने, लजाने, डरने, तुलना करने के भाव में भी किया जाता है। इनके उदाहरण क्रमशः हैं, पौधा अंकुर से निकलता है, शिष्य गुरु से सीखता है, दुल्हन जेठ से लजा गई, बालक बिल्ली से डरता है, उससे अच्छे तो आप हैं, इत्यादि। संबंध कारक की अगर बात करें, वाक्य में जिस साधन संज्ञा सर्वनाम के रूप में एक वस्तु का संबंध दूसरी वस्तु से प्रतीत होता है उसे संबंध कारक कहते हैं। संबंध कारक के विभक्ति चिन्ह का, की, के आदि हैं। उदाहरण यहां देख लेते हैं। भारतेंदु के नाटक प्रासंगिक हैं, किसके? भारतेंदु के। रवि का विद्यालय नजदीक है, किसका? रवि का। मोहन की किताब मेज पर है, किसकी? मोहन की। ये सभी सीता के आभूषण हैं। वह कार मेरी है, ठीक है। इन वाक्यों में विभक्ति चिन्ह का, की, के, री संबंध स्थापित कर रहे हैं, अतः ये संबंध कारक हैं। बहुधा संबंध कारक की विभक्ति के स्थान में वाला प्रत्यय भी लगता है, जैसे सीता वाली किताब, राम वाला घर, मोहन राकेश वाले उपन्यास। तो ये वाले हैं, ध्यान रखिए यह भी संबंध कारक में प्रयुक्त होते हैं, तो परेशान मत हो जाइएगा कभी अगर वाला वाली मिल जाए कि अरे ये क्या मिल गया, ठीक है, हमने तो ऐसा पढ़ा ही नहीं है कुछ। अधिकरण कारक, संज्ञा या सर्वनाम के वे स्वरूप जो क्रिया के आधार का बोध कराते हैं अधिकरण कारक कहलाते हैं। अधिकरण कारक के विभक्ति चिन्ह में एवं पर हैं। उदाहरण, विद्यालय में कोई नहीं था, आपके घर में चार लोग हैं, सड़क पर गाड़ी खड़ी है, तोता डाली पर बैठा है, कक्षा में शिक्षक नहीं है। कभी-कभी वाक्यों में अधिकरण कारक की विभक्तियों का लोप भी हो जाता है, जैसे लड़के घर घर घूम रहे हैं, घर घर, घर से घर, भिखारी द्वार द्वार घूमकर भीख मांग रहा है। जैसे पद सप्रत्यय अधिकरण कारक के हैं, अतः इन पदों में अधिकरण कारक का प्रत्यय नहीं लगता, यह ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं संबोधन कारक। संज्ञा के जिस स्वरूप से किसी को पुकारने, संकेत करने का भाव प्रतीत होता है उसे संबोधन कारक कहते हैं। संबोधन कारक का कोई विभक्ति चिन्ह नहीं है। इसे प्रकट करने के लिए हे, अरे, आहा, आदि शब्दों का प्रयोग होता है। आपने बहुत सुना होगा, अरे तुम कहाँ जा रहे हो, बच्चों खाना खा लो, अजी सुनते हो। यह तो बहुत, अगर आप में से शादीशुदा हैं कई लोग, तो ये तो आप लोगों के लिए सुबह दोपहर शाम की दवाई होगी और यह सभी सुनते होंगे। अजी सुनते हो, अब पता नहीं सुनते हैं कि नहीं आप। हे भगवान मेरी रक्षा कीजिए, हे ईश्वर सबकी रक्षा करना इत्यादि। चलिए अब देख लेते हैं सर्वनाम के बारे में। सामान्यतया संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द को सर्वनाम कहा जाता है। पंडित कामता प्रसाद गुरु जी कुछ कहते हैं, इनके बारे में देखते हैं। सर्वनाम वह विकारी शब्द है जो पूर्वोपर संबंध से किसी भी संज्ञा के बदले आता है। उदाहरण के लिए हम, तुम, मैं, वह, वे। शाब्दिक दृष्टि से यदि देखा जाए तो सर्व अर्थात सब, नाम अर्थात नामों के स्थान पर जो शब्द आते हैं उन्हें सर्वनाम कहेंगे। संज्ञा एवं सर्वनाम के मध्य जो मूल अंतर है वह यह है कि संज्ञा से केवल किसी नाम का बोध होता है, जैसे मोहन। मोहन कहने से केवल मोहन का बोध होता है, इससे संबंधित अन्य नामों का बोध नहीं होता। दूसरी तरफ वह सर्वनाम कह देने पर घर, शहर, दुकान, पशु पक्षी का बोध हो जाता है। जैसे वह बहुत अच्छा है, कौन आप इशारे से कह दिए वह घर बहुत अच्छा है, ठीक है। अतः इससे स्पष्ट होता है कि सर्वनाम का क्षेत्र संज्ञा की अपेक्षा ज्यादा व्यापक होता है। सर्वनाम के भेद प्रयोग के आधार पर कुछ विद्वानों ने छह भेद माने हैं, तो कुछ विद्वान इसे सात मानते हैं। हम यहाँ पर उनके कुछ रूपों को देख लेते हैं। चलिए थोड़ा सा पेज देख रहा हूं, अगर बड़ा हो जाए काम चल जाए तो ठीक है। आ, ये बड़ा इतना हुआ कि ज्यादा हो गया, थोड़ा सा हम इसे छोटा करते हैं जिससे कि ना बहुत बड़ा रहे ना बहुत छोटा रहे। पुरुषवाचक सर्वनाम पहले देखते हैं। ये सर्वनाम स्त्री या पुरुषों के नाम के स्थान पर आते हैं। इन्हें तीन पुरुषों, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष के अंतर्गत रखा जाता है। ठीक है, इन शब्दों का वर्गीकरण निम्नवत है। उत्तम पुरुष में मैं, हम, इसके अंतर्गत लेखक वक्ता आता है। <clears throat> मध्यम पुरुष में तुम, आप, तू, इसके अंतर्गत श्रोता वर्ग आता है। ध्यान रखिएगा यह जो वर्ग बता रहा है यह भी कभी-कभी परीक्षा में पूछ लेंगे। प्रथम वर्ग में वह, वे, यह, ए, आप, आपने, इसके अंतर्गत वक्ता श्रोता को छोड़कर अन्य लोग आते हैं। जैसे ये आम उसके लिए है। निजवाचक सर्वनाम की बात करें, इसके अंतर्गत आप, स्वयं, खुद जैसे शब्द आते हैं। निजवाचक आप शब्द का प्रयोग विविध अर्थों में होता है।
निश्चयवाचक सर्वनाम, जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि निश्चितता का बोध कराने वाले सर्वनाम निश्चय निश्चया निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे यह अनिश्चयवाचक, जिन सर्वनामों से अनिश्चितता का बोध हो, जैसे कोई कुछ, शायद कमरे में कोई छिपा है, शायद किसी ने उससे कहा होगा, शायद वो कुछ कह रहा है, इत्यादि। प्रश्नवाचक सर्वनाम जिनके माध्यम से प्रश्न किया जाए, जैसे कौन, क्या, किसने, कब, कहाँ, इत्यादि। संबंधवाचक, दो के बीच संबंध स्थापित करने वाला सर्वनाम, जैसे जो। सह संबंधवाचक सर्वनाम, सो, वह शब्द इसके अंतर्गत आता है। अधिकांश विद्वान सह संबंधवाचक सर्वनाम को सर्वनाम नहीं मानते हैं, ठीक है। बोलचाल और कई स्थानों पर लिखने में भी कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है जिनके लिए हम सर्वनाम की कोई श्रेणी निर्धारित नहीं कर पाते, अतः इन्हें संयुक्त सर्वनाम के अंतर्गत रखा जाता है। इस सर्वनाम का उल्लेख रूसी हिंदी व्याकरणाचार्य डॉक्टर दिमिसित्य ने किया है। ऐसे सर्वनामों के उदाहरण इस प्रकार हैं: कुछ भी, कुछ एक, कोई न कोई, और कुछ, कुछ और, जो कोई, सब कोई, हर कोई इत्यादि। सर्वनाम के रूपांतर यहां देख लेते हैं। पुरुष, वचन, कारक की दृष्टि से सर्वनाम का रूपांतर होता है। लिंग भेद के कारण सर्वनाम में रूपांतर नहीं होता। कुछ उदाहरण देखते हैं। मैं जाता हूं, मैं जाती हूं, दो हैं। यहां पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के लिए समान रूप से मैं का प्रयोग हुआ है। क्या केवल मैं से आप निर्धारित कर सकते हैं कि स्त्री है कि पुरुष है? बिल्कुल नहीं। संज्ञा की ही भांति सर्वनाम में भी दो वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। सर्वनाम में सात कारक होते हैं, आठ नहीं। इसमें संबोधन कारक नहीं होता। सर्वनामों में जब हम विभक्तियां कारक चिन्ह लगा देते हैं तो इनके रूप में विकृति उत्पन्न हो जाती है। उदाहरण है, देखिए, मैं, मुझे, मुझको, मेरा, विकार आ गया। हम में, हमें, हमारा, हमको, हमसे, तुम में, तुम्हें, तुम्हारो, तुमको, तुमसे, यह, इसे, इसने, इन्होंने, इससे, इनको इत्यादि। वह में, उसने, उसको, उसे, उससे, उसमें, उनको, उनको, उससे, उन्हें इत्यादि। कौन में, किसे, किसको, किसने आदि। तो यहां पर संज्ञा सर्वनाम का हमने विधिवत वर्णन किया और आशा करता हूं आपके समझ में भी आ चुका होगा। आज की कक्षा हम संज्ञा सर्वनाम पर ही सीमित करते हैं। मिलते हैं आपसे अगली कक्षा में और यहां से क्रिया क्रिया विशेषण की तरफ यात्रा प्रारंभ करेंगे। तब तक के लिए आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं और धन्यवाद।